हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या कंस्ट्रक्शन रहता है और क्या वर्किंग रहता है एक टू stroke disel engine के बारे में, ठीक है। और मैं इस वीडियो में जो है आपको animated video के थ्रू भी जो है समझाने वाला हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये डीजल इंजन क्या होता है, ठीक है। अब इसकी पहली वीडियो में मैं डीजल फोर स्ट्रोक के बारे में बता चुका हूँ, तो उसमें भी मैं ये चीज़ एक्सप्लेन कर चुका हूँ, पर ये नई वीडियो है इसलिए मैं वापस एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। अब डीजल इंजन, जो डीजल इंजन है वो क्या होता है? अब ऐसा इंजन जो फ्यूल को एज अ डीजल यूज़ करे तो वो क्या कहलाएगा? डीजल इंजन कहलाएगा, ठीक है। ये तो एक कॉमन बात हो गई। अब देख लेते हैं और क्या चीज़ होती है। अब जो डीजल इंजन है उसको हम सी आई इंजन यानी कंप्रेशन इग्निशन इंजन भी कहते हैं, ठीक है। सी आई मतलब कंप्रेशन इग्निशन इंजन, ठीक है। अब कंप्रेशन इग्निशन इंजन इसका नाम क्यों है? क्योंकि जो इग्निशन होता है इसका वो किसके कारण से होता है? बहुत ही जब एयर को जो है हम बहुत ज़्यादा कंप्रेस कर देते हैं और फिर जब है हम डीजल को एक स्प्रे के फॉर्म में जब सिलेंडर के अंदर लाते हैं तो तब जो कम इग्निशन होता है वो बहुत ही हाई प्रेशर पे होता है, इसलिए जो इसका नाम है कंप्रेशन इग्निशन इंजन भी रखा गया है, ठीक है। और इसके बाद जो है डीजल इंजन जो है वो डीजल साइकिल के ऊपर वर्क करते हैं, जो कि एक थर्मोडायनेमिक साइकिल है, जो कि एक कांस्टेंट कांस्टेंट प्रेशर साइकिल है, ठीक है। अब जो तीन चीज़ें हैं वो नोट करने की डीजल इंजन में है वो क्या-क्या है वो आप देख लीजिए। देखिए सबसे पहले क्या है कि डीजल इंजन के अंदर जो है सबसे पहली बात, जो डीजल इंजन के अंदर कोई भी स्पार्क प्लग का उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। अब क्यों नहीं किया जाता वो मैं आपको आगे बता दूंगा। अब सेकंड नंबर पे जो चीज़ है वो क्या है कि जो सक्शन स्ट्रोक, मतलब जब एयर जो अब हमारा चार्ज अंदर आता है उस सक्शन स्ट्रोक के अंदर जो है खाली सिलेंडर के अंदर अगर हम डीजल इंजन की बात करें तो एयर आती है, ठीक है। फ्यूल और एयर का मिक्सचर नहीं आता है, सिर्फ एयर आती है, ठीक है। और तीसरी चीज़ ये है कि जो डीजल इंजन होते हैं उसके अंदर पे जो है कार्बोरेटर का उपयोग नहीं किया जाता है, क्योंकि कार्बोरेटर का क्या काम रहता है, जो कार्बोरेटर है वो फ्यूल और एयर के मिक्सचर को एकदम राइट प्रपोर्शन में सिलेंडर के अंदर भेजता है। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि सक्शन स्ट्रोक के दौरान खाली एयर ही अंदर आ रही है, फ्यूल उसके साथ मिक्स नहीं हो रहा है, तो फिर फ्यूल और मिक्स, फ्यूल और एयर को मिक्स करने का कोई मतलब ही नहीं है, तो इसलिए इसमें कार्बोरेटर का उपयोग नहीं किया जाता है, ठीक है। ये तो बात हो गई हमारी डीजल इंजन की। अब हम बात कर लेते हैं कि ये टू स्ट्रोक क्या होता है, ठीक है। टू स्ट्रोक क्या होता है, अब देखिए टू स्ट्रोक का हम ये कह सकते हैं कि कोई भी इंजन है उसके अंदर बेसिकली चार प्रोसेसेस होती हैं। सबसे पहला सक्शन, दूसरा कंप्रेशन, तीसरा पावर और चौथा होता है क्या, एग्जॉस्ट, ठीक है।
ये जितनी भी चार प्रोसेस हैं, अगर ये चार process one revolution of crankshaft के अंदर कंप्लीट हो जाएँ या 360 डिग्री ऑफ क्रैंकशाफ्ट के अंदर कंप्लीट हो जाएँ, या तो फिर हम कह सकते हैं कि फोर स्ट्रोक्स ऑफ पिस्टन के अंदर ये सारी प्रोसेसेस कंप्लीट हो जाएँ, तो हम ऐसे इंजन को क्या, सॉरी यहाँ पे टू आना चाहिए, टू स्ट्रोक ऑफ पिस्टन के अंदर कंप्लीट हो जाएँ तो हम इसको क्या कहेंगे, टू stroke engine कहेंगे, ठीक है। मतलब क्या है कि एक बार हमारी क्रैंकशाफ्ट का रिवॉल्यूशन होगा, मतलब 360 डिग्री हमारा क्रैंकशाफ्ट रिवॉल्व होगा और हमारी ये चारों प्रोसेस जो है कंप्लीट हो जाएंगी, तो ऐसे इंजन को हम क्या कहेंगे, टू stroke engine कहेंगे। तो ये तो बात हो गई डीजल इंजन की और टू stroke engine की। अब हम कंस्ट्रक्शन देख लेते हैं एक टू stroke disel engine का। तो आप इस डायग्राम से देख ही सकते होंगे, यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको मेन मेन चीज़ें बता दूँ। जो टू stroke engine होते हैं उसके अंदर कोई भी वॉल्व्स नहीं होते हैं, खाली पोर्ट्स होते हैं, ठीक है। तो ये है इनलेट पोर्ट जिसके थ्रू जो हमारा एयर है वो इंटर करेगा। उसके जस्ट ऊपर लगा है एग्जॉस्ट पोर्ट जिससे हमारा जो गैसेस हैं वो बाहर की तरफ जाएंगी। और ये जो तीसरा आप देख रहे हैं ये है ट्रांसफ़र पोर्ट, ठीक है। अब जो ऊपर के पार्ट है ये वो है सिलेंडर। अब सिलेंडर के अंदर हमारा पिस्टन है, पिस्टन जो है कनेक्टिंग रॉड से कनेक्टेड है, जो कि कनेक्टेड है क्रैंक से, और फिर जो है क्रैंक शाफ्ट है। और नीचे वाला जो पार्ट है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं क्रैंक केस। और यहाँ पर लगा रहता है एक फ्यूल इंजेक्टर, ठीक है। अब ये तो हो गया कंस्ट्रक्शन की बात। अब देख लेते हैं वर्किंग क्या होती है। अब देखिए, अगर अपन को टू stroke engine को समझना है तो हम चाहें तो कोई भी प्रोसेस से स्टार्ट कर सकते हैं, चाहे तो कंप्रेशन स्ट्रोक से या तो फिर पावर स्ट्रोक से। तो इस वीडियो में मैं जो है कंप्रेशन स्ट्रोक को पहले ले रहा हूँ और पावर स्ट्रोक को सेकेंड में ले रहा हूँ, ठीक है। अब देखिए, कंप्रेशन स्ट्रोक के अंदर क्या होता है कि जो हमारा पिस्टन है वो बॉटम डेड सेंटर यानी बॉटम पोजीशन से टॉप पोजीशन की तरफ जाता है, ठीक है। इस स्ट्रोक के दौरान जो हमारा इनलेट पोर्ट है वो ओपन रहता है और इनलेट पोर्ट के थ्रू जो हमारी एयर है, फ्रेश एयर, वो क्रैंक केस के अंदर इंटर कर जाती है। इस टाइम पे जो हमारा एग्जॉस्ट पोर्ट है वो बंद रहता है और ट्रांसफ़र पोर्ट भी जो है बंद रहता है। और दूसरी चीज़, अब हमारा पिस्टन जो है ऊपर की तरफ जा रहा है तो क्या हुआ कि जो ऊपर वाला चार्ज होगा, मतलब कुछ ना कुछ एयर तो ऊपर भी होगी सिलेंडर के अंदर, तो वो एयर को जो है कंप्रेस करेगा, ठीक है। और जो हमारा फ्यूल इंजेक्टर है वो डीजल को एक स्प्रे के फॉर्म में स्प्रे करेगा। तो आप इस स्ट्रोक में देख सकते होंगे कि सबसे पहले यहाँ से तो हो गया हमारे फ्रेश एयर का सक्शन, दूसरा हो गया हमारा यहाँ पर कंप्रेशन, यानी दो प्रोसेस सक्शन और कंप्रेशन एक ही स्ट्रोक के अंदर कंप्लीट हो चुकी हैं।
अब आ जाते हैं हमारे पावर स्ट्रोक के ऊपर। अब यहाँ पे जो इंजेक्शन, इंजेक्टर ने जो हम अपना काम किया है, यानी जो डीजल है उसको स्प्रे के फॉर्म में जब स्प्रे किया है at the end of the compression, तब क्या हुआ है, उसकी वजह से इग्निशन हुआ है और उस इग्निशन की वजह से जो है इन गैसेस ने, इन गैसेस का एक्सप्लोजन हुआ है और इन गैसेस ने जो है वर्क किया है हमारे पिस्टन के ऊपर। इसी कारण से जो हमारा पिस्टन है पावर स्ट्रोक के अंदर टॉप डेड सेंटर यानी टॉप पोजीशन से बॉटम पोजीशन की तरफ आया है, ठीक है। अब क्या होगा, इस स्ट्रोक के दौरान हमारा इनलेट पोर्ट बंद रहेगा और ट्रांसफ़र पोर्ट और एग्जॉस्ट पोर्ट दोनों ही ओपन रहेंगे। अब क्या होगा कि हमारा इनलेट वो इनलेट पोर्ट तो बंद है, इस वजह से क्या होगा, जो क्रैंक केस के अंदर हमारी एयर है वो कंप्रेस होगी और कंप्रेस होगी तो उसको पैसेज मिलेगा यहाँ से ऊपर की तरफ जाने के लिए। तो यहाँ से वो ट्रांसफ़र पोर्ट के थ्रू चले जाएगी हमारे सिलेंडर के अंदर। अब सिलेंडर के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आप पिस्टन का ऊपर का पार्ट देख सकते हैं जो कि एक डिफ्लेक्टर टाइप का है। अब इसे इसलिए बनाया जाता है क्योंकि जो एयर है वो सफिशेंटली यहाँ से ऊपर की तरफ जाए। अब ऊपर की तरफ जाने का मतलब मकसद क्या है कि ऊपर की तरफ अगर हमारी गैसेस जाएँ, हमारी एयर जाएगी तो वो क्या करेगी, वो जो एग्जॉस्ट गैसेस है उसको बाहर की तरफ जो है धक्का देगी, ठीक है। तो अब क्या हुआ कि हमारी जो फ्रेश एयर है वो ट्रांसफ़र पोर्ट के थ्रू जो आ चुकी है ऊपर, और इसने क्या किया है कि यहाँ पे हमारे इसको जो एग्जॉस्ट गैसेस है उनको बाहर कर दिया है एग्जॉस्ट की तरफ। तो अब इस स्ट्रोक के दौरान क्या हुआ, इस स्ट्रोक के दौरान हमको पावर मिली जिसके कारण हमारा पिस्टन नीचे आया, और दूसरी चीज़ जो है एग्जॉस्ट, ये गैसेस का जो गैसेस जो बर्न हुई उनका एग्जॉस्ट हो गया। इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ पे जो है हमारा जो क्रैंक शाफ्ट वो ज़ीरो डिग्री से 180 डिग्री तक चली, उसके बाद यहाँ पे वो 180 डिग्री से 360 डिग्री तक चली। या तो हम क्या कह सकते हैं कि यहाँ पे इन दोनों को मिला के जो है एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट हो गया क्रैंकशाफ्ट का, और इसी एक रिवॉल्यूशन ऑफ क्रैंकशाफ्ट के अंदर हमारी जितनी चारों प्रोसेस होती हैं, सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट, जो चारों प्रोसेस होती हैं वो चारों ही कंप्लीट हो गई। या हम दूसरी चीज़ कह सकते हैं कि जो हमारा फोर स्ट्रोक्स के अंदर, टू स्ट्रोक्स के अंदर जो है चारों प्रोसेस कंप्लीट हो गई। तो ये है एक टू stroke disel engine. अब मैं थोड़ी सी आपको बातें बता देता हूँ एक टू स्ट्रोक इंजन के बारे में। तो टू स्ट्रोक इंजन के अंदर हमको हर एक रिवॉल्यूशन ऑफ क्रैंकशाफ्ट के ऊपर हमको एक पावर स्ट्रोक मिलती है, इस वजह से इसका वेट टू पावर रेशियो बहुत अच्छा होता है। पर यहीं पे इसका एक डिसएडवांटेज भी है कि इसके अंदर जो स्केवेंजिंग है उसकी प्रॉब्लम भी होती है। अब स्केवेंजिंग क्या होता है उसके ऊपर मैं अगली वीडियो में आपको बता दूंगा। अब मैं बता देता हूं आपको animated video के थ्रू क्या वर्किंग होती है एक टू stroke disel engine की।
तो आप इस animated video के थ्रू देख सकते होंगे। जैसे देखिए अब क्या होगा, यहाँ से हमारा जो फ्रेश एयर है वो अंदर आई, अब फ्रेश एयर अंदर आई और फिर वो ऊपर गई और फिर जो है कंबशन हुआ और उसके कारण जो है एग्जॉस्ट हो गई गैसेस का। अब जैसे मैं आपको इससे समझा देता हूँ क्या हुआ। देखिए यहाँ से ये अंदर आई गैसेस, कंप्रेस हुई, ऊपर गई और कंबशन के बाद ये एग्जॉस्ट गैस को बाहर कर दिया इनने। ठीक है, वापस से बता देता हूँ, यहाँ से एयर अंदर आई और ये फिर इनने एग्जॉस्ट गैसेस को बाहर कर दिया। ठीक है, तो होप आपको इस वीडियो में कुछ ना कुछ तो समझ में आया ही होगा। So thank you for watching this video, thank you.